नमस्कार गुड मॉर्निंग सभीकों मसूब करन साहे काचारिय एफम सिरी रादेशामार मुरार का गौर्वर्मिंट पेजी कॉलेज जुन्जमन आज हम विकॉम पार्ट सेकेंड एर के विद्यार्थियों के लिए एफम पेपर सेकेंड में फाइनेंशियल मनेजमेंट के अंतरगत यूनिट संख्या सेकेंड में फंड फलो स्टेटमेंट का अध्यन कर रहे हैं पूर्व के वीडियो में हमने पड़ा कि कोस्प्रवाह विवरन कब होता है कोस्प्रवाह विवरन जब हम तेयार करते हैं तो चेंज इन शिडूल और वर्किंग केपिटल के अधार पे किस प्रकार से फंड को आगे ले जाया जाता है जिसमें हम हमने अध्यन किया था कि करेंट अशेट्स में वर्दी होने पर करेंट वर्किंग केपिटल पे क्या प्रभाव पड़ेगा और करेंट अशेट्स में कमी होने पर वर्किंग केपिटल पे क्या प्रभाव पड़ेगा current liabilities में वर्दी व कमी होने पर working capital पे क्या परभाव पड़ा वो हमें एक schedule के माद्यम से हमने schedule के माद्यम से हमने चर्चा की थी आज हम fund flow statement किस परकार से तयार करते हैं उनका अधिन करेंगे जिसमें कौन-कौन सी ऐसी मदें हैं जो fund flow statement तयार करते समय हमें धान में रखनी होती हैं क्योंकि यह प्रसन आपके एक्जाम की दस्टी से भी उपी होगी है इससे समंदित प्रसन आपके विश्यू दाले के प्रिक्षाओं में अधिकतर पूछते हैं क्योंकि fund flow statement और cash flow statement में एक प्रसन आपके लिखेंगे तो जैसे भी fund flow statement जा हम त्यार करते हैं तो कोस होगा क्या होता है इन फ्लोर आउट फ्लो होता है बहिर गमी न आवा गमन होता है कि कौन से मद से रोकड आई और कौन से मद से रोकड गई कौन कौन से fund है जिसके माद्यम से fund flow या कोस परवा हुआ तो एक schedule के माद्यम से हम पढ़ेंगे fund flow statement for the fund flow statement for the year ended 31 मार्च को त्यार करते हैं इसको लास्ट में 31 मार्च इसमें हम लिखेंगे source of fund यहाँ पर amount अप्लिकेशन ओफंड अमाउंट और अप्लिकेशन ओफंड किस प्रकार से हम इसको क्रियान विद करते हैं जिसमें तो source of fund में पूंजी अपने पास रिशिव होती है और अप्लिकेशन ओफंड में केपिटल का बहीर गमन होता है तो सरवपर्थम हम source of fund side लिखेंगे issue of share capital अगर किसी company of firm ने issue of share capital की है तो issue of share capital को source of fund side लिख देंगे दूसरी मद issue of debenture debenture के issue से क्या रोकर प्राप्त हुई वो लिखेंगे कि इसे पर post कैस का क्या हो रहा है तो inflow हो रहा है तो issue of debenture अगला increase in loan इंक्रीजिन लोन रिंडराशी में वर्दी होने से भी लिखेंगे इसमें कि सेल ओफिक्स अशेट्स एक यह भी मद है कि संपतियों को जब हम बेचेंगे तो केस का वागमन होता है तो प्रफिक्स अशेट्स भी सोर्स ओफंड साइड हम लिखते हैं अगला है dividend received dividend received dividend received भी एक पूंजी के रूप में company अफरम को शीव होता है तो यह सोर्स साइड में इसको अफन दिखेंगे interest received interest received भी सोर्स ओफंड में इसको अफन लिखते हैं कि interest received कौन सी मद के आधार पे हुआ तो यह भी एका है interest received को भी लिखते हैं decrease in working capital अगर decrease in working capital जब हम change in schedule of working capital जब ग्याद करते हैं तो working capital में क्या कमी हुई इसको हम source of fund side लिखते हैं क्योंकि पूंजी में क्या हुई या पर कमी हुई तो source of fund side इसको अपन लिख देंगे फिर fund from operation यह अपने balancing figure के आधार पे इसको हम यहाँ पर लिखते हैं अब बात करते हैं आपर application of fund की application of fund में पूंजी का बहिर गमन होता है जिसमें redemption of profit share क्योंकि अंसधारियों को जब सोदन जब होता है profit share का equity share का सोदन नहीं होता है तो उनको पूंजी दे देते हैं और बदले में अपन share करे कर लेते हैं तो redemption of profit share के amount को अपन application of fund side लिखते हैं अगर क्यूशन में देरखा हो तो अगला redemption of debenture redemption of debenture भी अपन application of fund side में लिख सकते हैं तो redemption of debenture भी ये अग महत्तुपून है अगला repayment of loan अगर loan का भुगतान होता है तो case का क्या होता है बहीर गमन होता है case का inflow होता है तो repayment of loan loan की राशी का भुगतान करने से company को क्या होती है case कम हो जाती है तो application side इसको अपन लिख सकते हैं क्योंकि future में अगर loan का अपनाशन भुगतान हो जाता है तो अपने मद से अपने firm या company से उस राशी का भुगतान हो जाता है तो यह purchase of fixed assets कोई भी समपती अगर हम purchase करते हैं तो अपने से case में कमी आ जाती है fix assets तो application of fund side इसको अपन लिखते हैं जब fund flow statement बनाते हैं समय purchase of fixed assets समपतियां इस्थाई समपतियां वे समपतियां हैं जो अपने जीवन काल में लंबे टाइम तक रहती हैं तो कोई भी company of firm जब इस्थाई समपतियों को करय करती है तो company से रोकड में कमी होती है तो इसलिए इसको application side में अपन लिखते हैं यह अपने question के अंतरगत इस पश्ट रूप से दर रखी होगी कि किस परकार से कौन सी समपतियां हैं जिसको अपन अगर डिविडेंट का बुकतान कर दिया जाता है तो डिविडेंट अप्लिकेशन फंड्स हैड आजेगा डिविडेंट पैमेंट तो डिविडेंट पैमेंट के माउंट राशी भी हम अप्लिकेशन और फंड्स है क्योंकि डिविडेंट भी कई परकार के होते हैं अंतरिम dividend final dividend dividend तो condition देखी जाती है कि dividend rescued हो रहा है या उसका yugutan हो रहा है अगर dividend received होता है तो अपना यह source हो गया अगर dividend का yugutan करते हैं तो if you usage होगी application हो गया तो यह application side parchment लिख सकते हैं और भी विविन परकार के हैं जैसे कोई भी company tax पर करती है टेक्स दो प्रकार के होते हैं डारेट टेक्स और इन डारेट टेक्स उनका अगर मुक्तान करती है तो कंपनी से केस का क्या हो जाता है वहरगमन हो जाता है तो वो application side अपनी को लिख सकते हैं text paid amount को यहाँ अपना सान लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर राशी का क्या हुआ है मुक्तान हुआ है यहाँ पर हम increase in working capital अगर increase हुआ है तो यह working capital सही लिख देंगे यह अपन balancing figure से schedule of change in working capital जब हमने तयार की थी working capital कारी शिर्पुंजी में जो भी कमिया होती है working capital जब कमिया होती है तो current assets और current liabilities में कमी और वर्दी से working capital पर effect पढ़ता है तो इस परकार अगर increase होती है तो working application अगर decrease होती है तो source of and side अपन लिख देंगे loss from operations यहां पर loss from operation लिख देंगे इसके बाद में fund flow statement के बाद में कई बार हमें लाभानी का भी adjustment करना पड़ता है कि profit and loss किस परकार से बनाया जाता है तो वो भी हम लिख सकते हैं तो P&L account हम बनाते हैं विविन परकार के समायोजन में profit and loss profit and loss के debit और credit side में यहां पर हम particulars की बात करें amount और particular तो अगर नगद में अगर कोई भी नुकसान होता है तो हमें debit side लिखते हैं जैसे loss of fixed assets हैं loss हुआ या फिर अपने को लाप रप राप तो ता गयन होता है तो वो अपन credit side लिखते हैं यह विभीन परकार के adjustment के अधार पे इनको पन आसानी से calculate कर सकते हैं तो इस परकार fund flow statement आप आसानी से तयार कर सकते हैं इन मदों के आधार पे जिससें इन से संबंदित प्रसनों का हम ही content के माद्यम से आपको whatsapp group में डेली whatsapp के माद्यम से हम आपको content देए अगले वीडियो में हम इसी से संबंदित ही cash flow statement किस परकार से त्यार किया जाता है कोस परवाविवरन क्या होता है कोस परवाविवरन की कौन-कौन सी activity होती है यह EFM paper second financial management unit संख्या second का cash flow statement की हम चर्चा करेंगे जो की accounting standard थर्ड के अमसार AS3 में तीन परकार की थ्री activities के अधार पे इनको तयार किया जाएगा जिसमें operating activity, investing activities और financing activities संबलित है तो accounting standard में अपने unit संख्या third का यह last chapter है इनका हम बिल्कुल विश्तर तुरूप से अध्यन करेंगे और become part second का जो आपका पर्थम paper है economic environment in Rajasthan उसमें हम पढ़ेंगे agriculture के बारे में इभी अगले वीडियो में आपके लिए agriculture कर्शी क्या है उसका क्या महत्तु है, क्या importance है, कर्शी साग के कौन-कौन से श्रोत है तो अगले वीडियो में आपके लिए लेके आएंगे अगर unit संख्या second में financial management में पढ़ेंगे तो open cash flow statement का धिन करेंगे और economic environment रास्तन पढ़ेंगे तो एग्री कल्चर का धिन करेंगे बहुत ही बहुत धन्यवाद, thank you very much करेंगे